नमस्कार। कक्षा अष्टमी, विषय गणित अध्याय तीन। ये चतुर्भुजों को समझना। इसमें अपन चतुर्भुज के बारे में जानकारी करेंगे। बहुभुज क्या है ये पहले अपन देखते हैं। बहुभुज बहुभुज का मतलब है रेखा खंडों से बना बंद वक्र बहुभुज कहलाता है। इसमें क्या होता है, शीर्ष सब मिले हुए होने चाहिए, शीर्ष से आपस में कटे हुए नहीं होने चाहिए, तो वो तो क्या आकृति कहलाती है, बहुभुज में कहलाती है। अब देखो इस आकृति में क्या हो गई, बहुभुज में ये देखो यहाँ पे अपने शीर्ष ये कट रहे हैं और आगे रेखाखंड आगे बढ़ रहा है और इसमें बहुभुज शीर्ष नहीं मिल रहा है, तो ये बहुभुज में नहीं आता और ये एक बहुभुज में आता है। इसी प्रकार आगे अपन और इस बढ़ेंगे। फिर होता है विकर्ण। और बहुभुज है, बहुभुज के अंदर एक विकर्ण आता है। दो शीर्षों, दो शीर्षों यानी जो शीर्ष होते हैं सम्मुख शीर्ष होने चाहिए, आसन शीर्ष नहीं होने चाहिए, यानी जो रेखा होती है उससे जुड़े हुए शीर्ष नहीं होने चाहिए, नहीं तो, तो वह क्या हो जाते हैं, भुजा में प्राप्त हो जाती है। और सम्मुख शीर्ष होते हैं वो क्या बनाते हैं, विकर्ण बनाते हैं। जैसे अब ये आगे अंदर शीर्ष से शीर्ष मिल गया तो ये क्या हो गए, विकर्ण हो गए। अब अपन पढ़ेंगे उत्तल बहुभुज। उत्तल बहुभुज जिस आकृति में विकर्ण का कोई भी भाग बहिर्भाग में नहीं होता, यानी विकर्ण इसमें क्या होते हैं, अंदर की तरफ आते हैं और इसके जब जो भी कोण होते हैं वो सब क्या होते हैं, प्रत्येक कोण 180 डिग्री से कम होता है। और इसमें समषष्ठभुज, अष्टभुज ऐसी कोई भी आकृतियाँ आ सकती है। अब आगे देखो अपन इसके और जानकारी। दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड पूर्णतया बहुभुज के अभ्यंतर में ही होता है, इसमें कोई भी विकर्ण बाहर नहीं आता। ऐसे ही इसका उल्टा अवतल बहुभुज। अवतल बहुभुज में क्या होता है, एक विकर्ण बाहर की तरफ होता है और एक कोण क्या आता है, प्रतिवर्ती आता है, यानी 180 से ऊपर आता है। तो ऐसी आकृति क्या कहलाती है, अवतल बहुभुज कहलाती है। ये अपने को आकृति देख के ही पहचाना कि ये अवतल है या उत्तल है। अब आगे अपन इसमें सम बहुभुज और विषम बहुभुज के बारे में पढ़ेंगे। सम बहुभुज, सम का मतलब ही होता है सभी भुजाएं समान, तो वह ऐसी भुजा जिसमें सभी भुजाएं समान हो वह सम बहुभुज कहलाता है। जैसे समबाहु त्रिभुज, वर्ग, समचतुर्भुज, समषष्ठभुज, सम अष्टभुज, ऐसी जो भी आकृति आएगी वह सम बहुभुज कहलाएगी। और विषम जिसमें क्या होती है, भुजाएं सभी क्या होती है, असमान होती है। जैसे पतंग है, विषम बाहु त्रिभुज है, समलंब चतुर्भुज है, ऐसे जो भी आकृति आएगी वो क्या कहलाएगी, ये विषम चतुर्भुज कहलाएगी। अब आगे अपन चतुर्भुजों के प्रकार पढ़ेंगे। चतुर्भुजों में प्रकार, जो भी चतुर्भुज के जो भी प्रकार आएँगे वो सब क्या आ जाएँगे, उत्तल के ये उदाहरण आ जाएँगे, उत्तल चतुर्बहुभुज के उदाहरण आ जाएँगे। इसमें पहला है समलंब चतुर्भुज। समलंब चतुर्भुज जिसमें भुजाओं का एक युग्म क्या होता है, समांतर होता है। एक युग्म जो भी चलेगा, जैसे अभी ये चल रहा है, ये क्या चलाता है, समांतर चलता है। एक यानी जो आपस में कभी आगे बढ़ाया जाए वो मिलता नहीं है, तो वो क्या हो जाता है, समलंब चतुर्भुज में इसके कोण अलग-अलग होते हैं और दो कोण क्या होते हैं, अंतः कोण होते हैं। अब आगे अपन पढ़ेंगे पतंग। पतंग पतंग में क्या होता है, सभी जो भी होते हैं, जो आसन भुजाएँ होती है वो उनका युग्म बराबर होता है और विकर्ण हमेशा एक दूसरे के ऊपर लंब होते हैं। एक विकर्ण दूसरे विकर्ण को क्या करते हैं, समद्विभाजित करते हैं। ये इसका गुण धर्म है। ये इसके क्या है, पतंग की आकृति का जो भी चतुर्भुज आएगा वो है। अब इसमें देखो, ये अपने ये और ये भुजाएँ होती है, ये समान होती है और ये और ये भुजाएँ समान, और इसके विकर्ण होते हैं वो क्या होते हैं, लंब होते हैं। या जो वहाँ जहाँ पे भी कटते हैं वहाँ पे क्या हो जाता है, नब्बे डिग्री का कोण पड़ता है और सब ये बराबर होते हैं। फिर आगे अपन और चतुर्भुज पढ़ेंगे, समांतर चतुर्भुज। समांतर चतुर्भुज में क्या होती है, सम्मुख भुजाएँ। सम्मुख भुजाएँ क्या होती है, बराबर होती है। सम्मुख और इसके सम्मुख कोण भी बराबर होते हैं। ये समा, ये और ये भुजा बराबर और ये और ये भुजा बराबर। ये आयत के समान होती है। भुजाओं के हिसाब से क्या होता है, आयत के समान होती है। भुजाएँ इसकी क्या होती है, आयत के समान होती है और कोण के हिसाब से ये अलग-अलग होते हैं इसमें। अब इसके वे जो विकर्ण जा रहे हैं ये एक दूसरे को क्या करते हैं, समद्विभाजित करते हैं। ऐसे ही आगे और अपन चतुर्भुज के बारे में पढ़ेंगे। सम चतुर्भुज, सम यानी जिसकी समान, जो ये क्या होता है, वर्ग के समान, इसकी सभी भुजाएँ क्या होती है, बराबर होते हैं और ये माप में और इसके सम्मुख कोण भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो सम चतुर्भुज और समांतर चतुर्भुज और ये क्या होते हैं, कोणों के हिसाब से बराबर होते हैं। सम चतुर्भुज और समांतर चतुर्भुज ये कोणों के हिसाब से समान होते हैं और इसकी भुजाएँ जो होती है वो वर्ग के हिसाब से समान होती है। सम चतुर्भुज में वर्ग के हिसाब से ये भुजाएँ वर्ग के हिसाब से और ये अब अपनी इसकी आकृति देखो ऐसी होती है और इसमें विकर्ण क्या होते हैं, परस्पर लंब होते हैं, यानी यहाँ क्या जहाँ पे भी विकर्ण आपस में कटेंगे वो लंब होंगे, यानी नब्बे नब्बे डिग्री के कोण बनेंगे। ऐसे ही आयत, आयत भी एक चतुर्भुज है, इसकी सम्मुख भुजाएँ और स, सम्मुख को जो होते हैं वो बराबर होते हैं। जैसे ये समांतर चतुर्भुज में होता है, ऐसे ही इसमें होता है। इसमें क्या होता है, आमने सामने की भुजाएँ क्या होती है, बराबर होती है। परंतु कोण क्या होते हैं, ये प्रत्येक कोण क्या होता है, नब्बे डिग्री होता है, यानी समकोण होता है। और विकर्ण क्या होते हैं, विकर्ण हमेशा बराबर होता है। इस प्रकार आगे अपन और चतुर्भुज के बारे में बताएँगे। वर्ग वर्ग जिस, जिसकी सभी भुजाएँ क्या होती है, बराबर होती है। ये सम चतुर्भुज के भुजाओं के आधार पे ये क्या होता है, सम चतुर्भुज के हिसाब से होता है या वर्ग सम चतुर्भुज के हिसाब से होता है, ऐसा ये तो ये भुजाओं के आधार पे समान होता है। इसमें भी क्या होता है, जो कोण होते हैं वो सभी क्या होते हैं, समकोण होते हैं और इसके विकर्ण होते हैं वो लंब होते हैं। और यानी कि ये बरा, ये इसके विकर्ण क्या होते हैं, बराबर पे कटते हैं, यानी एक, एक भाग होते हैं जहाँ पे भी कट रहे हैं इसके विकर्ण के बराबर भाग प्राप्त होंगे। इसी प्रकार अपन आगे और प्रश्नावली चालू करते हैं। प्रश्नावली में अपने को आकृतियों को छांटना है। यहाँ प्रश्न नंबर एक, यहाँ पर कुछ आकृतियाँ दी हुई है। इन आकृतियों को क्या जो दिया हुआ है, साधारण वक्र में, बंद वक्र में, उत्तल, अवतल, इस प्रकार अपने को इसमें बांटना है। अब पहला नंबर प्रश्न है अपने, देखो ये मैंने प्रश्न प्रश्न बताया है। पहला नंबर प्रश्न है साधारण वक्र। तो साधारण वक्र में ये आकृति है जो क्या होती है, एकदम मिल रही है और इसके शीर्ष कहीं ना कहीं मिल रहे हैं, वो आपस में कट नहीं रहे हैं, वो तो वो आकृति क्या आ जाती है, साधारण वक्र में आ जाती है। फिर साधारण बंद आ जाए तो इसमें भी यही होता है। इसमें भी क्या होता है, जो शीर्ष होते हैं वो आपस में कहीं न कहीं मिल रहे हैं। फिर बहुभुज, बहुभुज में क्या होता है, भुजाएँ आनी चाहिए। बहुभुज में भुजाएँ आई तो अब देखो ये तीन आकृतियाँ ही बहुभुज में, ये आकृति है ये बहुभुज में नहीं आएगी क्योंकि ये क्या हो रहा है, वृत्त की तरह है, इसलिए ये आकृतियाँ क्या है, जो भुजाओं के आधार पे शीर्ष मिल रहे हैं वो उसमें बहुभुज में आ जाएगी। फिर आगे इसी प्रश्न का उत्तल, उत्तल अवतल अपन ने आगे पहले बताया। उत्तल में क्या होता है, जो शीर्ष होते हैं वो बाहर की तरफ होते हैं और विकर्ण अंदर की तरफ आता है। और अवतल में क्या होता है, एक विकर्ण बाहर की और एक शीर्ष अंदर की ओर होता है। तो ऐसी आकृतियाँ क्या है, जैसे इसमें आ रहा है ये शीर्ष अंदर की तरफ आ रहे हैं, तो ये किसमें आ जाएगी आकृति, अवतल में। और जिसके शीर्ष बाहर की तरफ होता है वो उत्तल में आएगी। ये अपने पहला प्रश्न पूर्ण हुआ। फिर आगे दूसरा प्रश्न, दूसरा प्रश्न में क्या पूछा है कि निम्नलिखित प्रश्नों के क्या बताने हैं, विकर्ण बताने हैं, विकर्णों की संख्या बतानी है। तो एक उत्तल चतुर्भुज, और इसमें क्या आते हैं, कितने विकर्ण आते हैं, दो विकर्ण आते हैं। देखो ये अपन ने खींचा तो ये उत्तल में है, उत्तल में चतुर्भुज अपन ने लिया, चतुर्भुज में कितने विकर्ण आएंगे, दो विकर्ण आएंगे। समषष्ठ भुज, तो समषष्ठ भुज आया इसलिए इसमें विकर्ण कितने आ गए, नौ आ गए। ये आकृति द्वारा आपको बताया है। अब है एक त्रिभुज, अब इसमें त्रिभुज देखो विषम भी त्रिभुज आता है, विषम बाहु भी त्रिभुज आ सकता है। विषम बाहु त्रिभुज में क्या होती है, तीनों भुजाएं क्या अलग अलग होती है, तो उसमें विकर्ण क्या आ जाएगी, ये शून्य आ गए। अगर इसमें अपन को समबाहु त्रिभुज का होता तो अपने पास में उसके विकर्ण तीन आ सकते थे, पर अपने ये नहीं आ रहा है, इसमें विकर्ण होता ही नहीं है त्रिभुज में। आगे अपन और प्रश्न के बारे में पढ़ेंगे। प्रश्न नंबर चार, प्रश्न नंबर चार में क्या पूछा है, तालिका ये दी हुई है। अब ये तालिका में देखो कोणों का योगफल, योगफल और भुजाओं के आधार पे इस चतुर्भुज है, इसमें कितनी भुजाएं हैं, देखो ये चतुर्भुज में तीन भुजाएं हैं तो एन बराबर अपने को तीन मानना है। और इसका सूत्र कोणों के योगफल का सूत्र निकलता है एन माइनस दो और इंटू में एक सौ अस्सी। अब देखो एक सौ अस्सी डिग्री है, अब इसमें एन क्या मानना है, अब तीन भुजाएं तो यहाँ पे तीन माइनस दो, इसका मतलब क्या हो जाएगा एक, एक को इसको, इसका मतलब इसका एक सौ अस्सी आ जाएगा। ऐसे इसमें ये ऐसे भुजाओं को गिन गिन के यानी उसके सूत्र रख के और उसके भुजाओं का योगफल ज्ञात, भुजाओं के योगफल से कोणों का योगफल ज्ञात करेंगे। इसी के प्रश्न का एक प्रश्न समझे समझा। अब अपन ने इसमें दिया है ये सात दी है, सात भुजाओं की आकृति दी है, तो सात भुजाओं के एन बराबर अपन ने क्या माना सात, तो कोणों का योगफल अपन ने इसका सूत्र लगा दिया, तो सात माइनस दो इंटू एक सौ अस्सी, तो पाँच इंटू एक सौ अस्सी डिग्री, तो अपने ये इसको गुणा कर दिया तो क्या आ गया नौ सौ। इसका मतलब सात भुजाओं से जो भी घिरी हुई आकृति होगी उसके कोणों का मान क्या हो जाएगा, नौ सौ हो जाएगा। इसी प्रकार अपन ने आगे ऐसे ही प्रश्न दिए हुए हैं, उसमें आपको ये गृह कार्य दिए हैं और गृह कार्य को आपको करने हैं, वो कक्षा कार्य में करना है और ये गृह कार्य में करना है। धन्यवाद।